फिर है शिवजी ने जहर क्यों पिया? समाज में कई लोगों की सोच ऐसी है कि समुद्र मंथन की घटना में देवता विष्णु के पास न जाकर शिवजी के पास जहर का निवारण करने के लिए गए और शिवजी ने जहर पी लिया, इसलिए शिवजी विष्णु से ऊपर है, क्योंकि यह कार्य विष्णु नहीं कर पाए। वास्तव में यह सोच बिल्कुल गलत है। मैं एडवांस कोर्स में वामन अवतार की कथा में इस कथा को विस्तार से कहूंगा। यहां पर मैं संक्षिप्त में कहता हूं। अगर आप इस फोटो को ध्यान से देखेंगे तो पता चलेगा कि इस फोटो में भगवान विष्णु तीन जगह पर है। एक वासुकी की पूंछ पकड़े हुए हैं, जिनके हाथ में गदा और चक्र है, नीचे कश्यप रूप में है, और फिर तीसरी ऊपर, सबसे ऊपर मंदर पर्वत के ऊपर बैठे हैं। तीन अवतार लेकर विष्णु और आने वाले हैं। मध्वाचार्य का स्कंद पुराण से कहना है कि भगवान विष्णु स्वयं वहां पर थे। वो चाहते तो जहर पी सकते थे, लेकिन भगवान ने सोचा मैं तो सब कर रहा हूं, सब अवतार ले रहा हूं और बहुत सारे अवतार लूंगा, अगर ये कार्य शिव जी को सौंपूंगा तो शिव जी की कीर्ति बढ़ेगी। शिव जी की कीर्ति बढ़ाने के लिए स्वयं भगवान विष्णु ने देवताओं और असुरों को प्रेरित किया कि इस जहर के निवारण के लिए हम किसके पास जाएंगे? शिव जी के पास जाएंगे। अगर ये कार्य शिव जी करेंगे तो उनकी कीर्ति का क्या होगा? विस्तार। यह सोचकर देवता और असुर शिव जी के पास गए और जाकर देवताओं ने शिव जी की स्तुति किया। फिर श्रीमद् भागवत में वर्णन आता है कि शिव जी ने किस भावना से जहर पिया, शिव जी की भावना क्या थी। तो शिव जी माता पार्वती जी से इस श्लोक में कहते हैं, पुंसः कृप्यतो भद्रे सर्व आत्मा प्रियते हरि प्रीते हरो भगवती प्रिय अहम सराचरम। अर्थात हे देवी, हे कल्याणी भवानी, जब कोई व्यक्ति अन्य जीवों के लिए परमार्थ का कार्य करता है तब पूर्ण पुरुषोत्तम हरि बड़े प्रसन्न होते हैं। जब जब भगवान प्रसन्न होते हैं तब मैं भी सभी जीवों के साथ बड़ा प्रसन्न होता हूं, इसलिए मैं इस विष का मैं क्या करूंगा? पान करूंगा। शिव जी इस श्लोक में कह रहे हैं, इस श्लोक में कि हे पार्वती जी, प्रीते हरो भगवती प्रिय अहम, मेरे कार्य से भगवान हरि प्रसन्न होंगे, इसलिए मैं इसलिए मैं ये जहर पीऊंगा। शिवजी ने भगवान विष्णु की प्रसन्नता के लिए जहर पिया। शिवजी से हमको सीखना है कि भगवान की प्रसन्नता के लिए हमको कार्य करना चाहिए। सारांश यह है कि विष्णु की इच्छा से ही देवता भगवान शिव जी के पास गए, सभी देवता शिव जी के पास गए। शिव जी ने जहर पिया जिसे नीलकंठ के रूप में विख्यात हुए। जब भगवान के भक्तों की कीर्ति बढ़ती है तब भगवान बड़े प्रसन्न होते हैं।